हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियोस, दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जरूर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों ये वीडियो में बात होने वाली है यूजुअली दो स्टॉक्स के बारे में। यस बिल्कुल दोस्तों, आप लोगों ने यहाँ पे क्या रहना है, चौकन्ना रहना है, ALERT रहना है। किसी भी प्रकार की अगर अच्छी न्यूज़ आती है तो डायरेक्टली जाके बाय नहीं करना है। देखिए मैं ऐसा बोल तो नहीं सकता बाय करना है नहीं करना है, वो तो आपकी मर्जी रहेगी, बट फिर भी यहाँ पे क्यों अलर्टनेस मेंटेन करनी है उसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है। एंड अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हैं तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ऑलरेडी मैं दो से तीन बार आप लोगों को ये अलर्टनेस यहाँ पे दे चुका हूँ। सो जिन लोगों को ऑलरेडी इसके बारे में पता होगा तो वो तो एडवांस में ALERT हो चुके हैं, बट बहुत सारे लोग नए यहाँ पे जुड़ चुके हैं, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में न्यूज़ के बारे में पता भी नहीं होगा। एंड मैं आप लोगों को कुछ प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ कि कैसे रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे फंसते भी जा रहे हैं। सो यहाँ पे ज़रूर मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, इन स्टॉक्स में अगर खरीदना है नहीं खरीदना है वो कंप्लीटली आपका डिसीजन रहेगा, राइट। बट मुझे ऐसा लगता है कि आपने कुछ ALERT वाले साइन है वो आप लोगों को पता है यहाँ पे होनी चाहिए, वरना बाद में आप लोग पछता सकते हो। तो चलिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है एंड किससे रिलेटेड है, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है ऑफर फॉर सेल OFS, आप लोगों को पता है किसी को भी प्रमोटर को अपना अगर स्टेक बेचना है, राइट, पहले वो क्या करता है IPO लेके आता है, राइट, एंड उसके बाद अगर उसको स्टेक यहाँ पे बेचना है, राइट, यूजुअली IPO आने के बाद आपको पता है कि उनके स्टेक अगर 75% से ज़्यादा रहेगा, सो तीन साल का टाइम दिया जाता है नॉर्मली अगर हम लोग बात करें, एंड उसके बीच में आप लोगों को पता है कि उनको 75% तक प्रमोटर 75% से ज़्यादा शेयर्स नहीं रख सकते, राइट। तीन साल के अंदर अंदर उनको ये सारी चीज़ें एडजस्ट करनी पड़ती है। हाँ कुछ एक दो एक्सेप्शन है, बट बाकी चीज़ों की अगर हम लोग बात करें तो 75% उनको स्टेक करना पड़ता है। सो दोस्तों यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बात कही कि प्रमोटर को क्या करना पड़ेगा, 75% अगर किसी प्रमोटर के 85% है, सो बताओ 75 करने के लिए क्या करना पड़ेगा? सर बहुत सिंपल है, 10% उनको शेयर्स बेचने पड़ेंगे। बिल्कुल सही जवाब। पर दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि शेयर्स बेचेंगे ना तो सामने कोई तो खरीदने के लिए आना चाहिए। सो ये कंपनी उस चीज़ में अटक चुकी है कि सामने खरीदने वाली पार्टी तो है, बट प्रॉब्लम क्या होगी कि वो बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट के ऊपर ये शेयर्स को डिमांड कर सकती है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये कंपनी बहुत ही अभी बुरी तरीके से फंस चुकी है, क्योंकि इनका तीन साल कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, और आज भी ये seventy five is to twenty five के रेशो को ये कंप्लीट नहीं कर पाई है। अभी इसमें लूप होल क्या ढूंढा है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगा, राइट। तो सबसे पहले मैं आ जाता हूँ, ये देखिए ये है शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है। ये जो कंपनी आई थी हम लोगों को उन्नीस के आसपास मतलब OFS मतलब स्टेक बेचकर ही आया था, पंद्रह परसेंट स्टेक यहाँ पे बेचा था। सो उसके बाद एटी फाइव ही था। देन आप लोग देख सकते हैं उन्नीस, देन बीस, इक्कीस, अभी तो मतलब बाईस यहाँ पे चलना भी स्टार्ट यहाँ पे मतलब शुरू यहाँ पे हो चुका है। तीन साल से ज़्यादा हो चुके हैं। स्टेक देखिए कितना ही है, एट्टी फाइव परसेंट ही है। सो, ऐसा कैसे, तो मैं बताऊंगा ज़रूर इससे रिलेटेड कैसे उनको थोड़ा सा छूट यहाँ पे मिली हुई, बट अभी ज़्यादा देर इनका टाइम नहीं चलने वाला है, बहुत ही बुरी तरीके से बैंड इनकी बच सकती है। सो अभी एफ I S भी आप देख सकते हैं दोस्तों, जितना हो सके फटाफट, वैसे तो निकल ही चुके हैं, पॉइंट फोर फाइव मतलब कुछ है ही नहीं। एंड डी I S की भी बात करें तो ग्यारह पॉइंट थ्री एट, ग्यारह point zero four, ten point nine zero, मतलब आप कह सकते हैं धीमे धीमे करके एग्जिट हो रहे हैं। एंड पब्लिक देख लेना two point zero four, two point four nine, seven nine eight seven दिख रहे हैं, पब्लिक धीमे धीमे करके ऐड हो रहा है। सो दोस्तों बिल्कुल ALERT रहना है आप लोगों ने। जैसे मैंने कहा ये कंपनी को तीन साल कंप्लीट हो चुके हैं, अभी भी सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव वाला रेशो ये कंप्लीट नहीं कर पाया है। अभी आप बोलोगे सर ऐसा क्यों, बहुत ही सिंपल है, बेच देने का, खुद के कितने दस परसेंट ही बेचना है ना, बेच देने का। जैसे मैंने कहा कि ये कंपनी अगर मैं चलो आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कितना एक सौ तेरह का ये स्टॉक है। एंड कंपनी का नाम क्या है दोस्तों, General Insurance Corporation of India, G I C. Yes दोस्तों, GIC की अगर मैं बात करूँ, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखो सेवेंटी टू परसेंट डाउन है दोस्तों, जब से शुरू हुई है तब से सिर्फ डाउन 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 डाउन, गिरावट गिरावट गिरावट। देन थोड़ा रिकवरी आया था, देन तो कोविड ने तो पूरी कमर ही तोड़ दी, फिर गिरावट गिरावट गिरावट। एंड जितना भी यहाँ पे अप्स देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर ही फंसे हैं। सो लगातार गिरावट। अभी मुझे बताइए इस कंपनी को एक सौ तेरह पे ये स्टॉक चल रहा है। एंड सरकार, सरकार में क्यों बोल रहा हूँ, यस GIC की अगर मैं बात करूँ तो प्रमोटर देख लेना कौन है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। सरकार 85% होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं एंड बार बार इनको वार्निंग मिल रही है अभी। एंड अभी बहुत बड़ा एक्शन भी यहाँ पे हो, कभी भी हो सकता है। सो यहाँ पे दस परसेंट स्टेक बेचना है। अभी मुझे बताइए एक सौ तेरह रुपये, अभी दस परसेंट स्टेक बेचेंगे तो ओपन मार्केट के थ्रू ऐसा तो नहीं कर सकते, उनको कुछ प्रोसीजर्स होते हैं, OFS के जरिए करना पड़ेगा। कोई तो बड़ा प्लेयर आएगा, ज़रूर आएगा वो, बट क्या वो एक सौ तेरह पे खरीदेगा? वो एक सौ तेरह पे खरीदना मैं मार्केट से ही खरीद लूँगा, तो वो डिमांड करेगा बड़ा डिस्काउंट, बोल सकता है, बहुत ज़बरदस्त डिस्काउंट भी बोल सकता है, सत्तर अस्सी भी बोल सकता है। तो इसीलिए कोई बड़ा प्लेयर अभी अगर यहाँ पे आया एंड उसने डिमांड की सत्तर अस्सी पे मुझे शेयर चाहिए, मैं दस परसेंट लेने के लिए तैयार हूँ, आपको पता है ये स्टॉक वहाँ तक गिरकर एडजस्ट हो सकता है। एंड इसीलिए कोई भी बाकी प्लेयर्स यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बाइंग नहीं कर रहे, क्योंकि उनको पता है OFS आएगा, बुरी तरीके से फंसने वाला है। एंड तीन साल भी हो चुका है, ये आप देख सकते हैं, देखिए दो हज़ार सत्रह से ही शुरुआत हुई थी। मैं अगर बात करूँ तो, तो डेटा तो मैंने आप लोगों को उन्नीस से दिखाया, बट सत्रह फिर अठारह उन्नीस बीस आप देख सकते हो कितना टाइम निकल गया। सो एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या हुआ कि यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी की अगर मैं बात करूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी में क्या हुआ, कोविड हुआ। तो जब कोर्ट में ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिली, कोर्ट मतलब जो थोड़ा सा डिस्प्यूट चलता है ट्रिब्यूनल की अगर हम लोग बात करें, तो बताया गया कि देखो कोविड के चलते हम लोग यहाँ पे इस तरीके से फंसे हुए। तो चलिए उन्होंने उनको बोल दिया कि कोविड है ना, तो कोविड के बाद आप कर लेना। अभी तो कोविड भी खत्म हो गया। सो कभी भी खबर आ सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे शेयर्स बेचे जा सकते हैं। GIC दस परसेंट का स्टेक निकाल सकते हैं, बिल्कुल भी फंसना नहीं है। मैं ऑलरेडी आप लोगों को इससे रिलेटेड वार्निंग दे चुका हूँ। कंपनी में वैसे भी कोई दम है नहीं, आप देख सकते हो सरकारी कंपनी है इसलिए नहीं, वैसे भी परफॉर्मेंस देखिए 72% डाउन, अभी सेवन टॉप लेवल से 72% डाउन हम, हमें क्यों चाहिए ऐसी कंपनी, राइट। एटलीस्ट मैं अपने साइड से तो ये बात आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ, फाइनल डिसीजन तो आप ही का रहेगा। क्या ये एक ही कंपनी है? बिल्कुल भी नहीं, इसका एक और जुड़वा भाई भी है। ये देखिए सेम बिल्कुल 85%, ऐसा लगेगा कि मैं पिछले कंपनी की बात कर रहा हूँ, नहीं ये दूसरी कंपनी है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो दोस्तों, F I S D S की अगर मैं बात करूँ, पब्लिक भी देख लेना, धीमे धीमे करके थोड़े से ऐड हो रहे हैं, बिल्कुल ऐड नहीं होना है। कौन सी कंपनी है? दूसरी है, new India assurance company. Yes, मैं इससे रिलेटेड बहुत बार आप लोगों को वार्निंग यहाँ पे दे चुका हूँ। कहानी बिल्कुल साफ है दोस्तों, तीन तीन साल यहाँ पे हो चुके हैं, यहाँ पे भी सेम है, सत्तर परसेंट की गिरावट है। सो अब मुझे बताइए कि यहाँ पे जो नया प्लेयर आएगा कोई बाइंग करने के लिए, दस परसेंट स्टेक इनको निकालना है, सो वो थोड़ी ना हंड्रेड पे, वो तो ज़बरदस्त डिस्काउंट डिमांड करेगा, क्योंकि उनको पता है सामने वाली पार्टी फंसी हुई है, राइट। नॉर्मल OFS भी नहीं रहेगा, पूरी तरीके से फंसे हुए हैं। सो शायद से इन चीज़ों को कंप्लीट करने के लिए वो बहुत बड़े डिस्काउंट के ऊपर भी क्या कर सकते हैं, इन शेयर्स को यहाँ पे बेच सकते हैं दस परसेंट तक एटलीस्ट। सो इसलिए दोस्तों NEW INDIA ASSURANCE की बात करें या फिर GIC की बात करें, संभल कर रहना यहाँ पे। अभी प्रॉब्लम क्या होता है, बीच बीच में यहाँ पे एक गजब के न्यूज़ सामने आ जाते हैं। गजब की न्यूज़ में क्या आ जाता है कि बताया जाता है कि हम लोग दस परसेंट नहीं बेचेंगे, हम एक काम कर लेते हैं, हम हमारा कंट्रोलिंग स्टेक ही बेच देते हैं, मतलब पूरा प्राइवेट ही कर लो इस कंपनी को। तो इसके चलते दोस्तों ये कंपनी में गजब की तेजी आती है। क्या ऐसा हुआ है? यस, ऐसा हुआ है। एंड बाद में वो प्लान किधर चला गया किसी को पता नहीं, फिर वापस स्टॉक पीटना शुरू। तो इसीलिए खबरों के चलते थोड़ा सा संभल कर रहना। ये देखिए मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, पुरानी पुरानी खबर है, government set to divest ten percent in GIC and उसी के साथ साथ NEW INDIA ASSURANCE। अभी ये कब से सेट हो रही हो ही रहा है, अभी तक तो ऐसा कुछ यहाँ पे हुआ नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, ये देखिए कब की न्यूज़ है, 18 फेब 2021 की न्यूज़ है। क्या न्यूज़ है? NEW INDIA ASSURANCE एंड अभी जो कंपनी बताई आपको GIC जनरल इंश्योरेंस की अगर मैं बात करूँ, GIC की अगर मैं बात करूँ, सो 20% का अपर सर्किट लग गया। क्यों? बताया गया कि हम लोग यहाँ पे कंट्रोलिंग स्टेक्स छोड़ रहे, प्राइवेटाइज करेंगे इसको। सो न्यूज़ तो कमाल की थी, 20% तो भागे गई, ट्रेडर फायदा उठाएंगे। फिर बाद में क्या हुआ किसी को पता नहीं। एंड आप देख सकते हैं अभी भी 85% ही होल्ड कर रहे हैं सरकार। सो पूरी तरीके से प्लान फ्लॉप हो गया। सो इस तरीके की चीज़ें हम लोगों ने देखी। ये देखिए आप देख सकते हो, देन 17 मार्च 2021 में आया था, why Modi government is expected to struggle to sell stake in a two listed. अगर हम लोग यहाँ पे जो कंपनी की बात करते हैं इससे रिलेटेड। सो ओवरऑल हम लोग को ज़्यादा अभी और डीप में नहीं जाना है, मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा GIC एंड उसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो new India NEW INDIA ASSURANCE, ये दो कंपनी में आप जाना चाहते हो आप जा सकते हो, बट ये पॉइंट मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए ALERT करने वाले, आप कभी भी फंस सकते हो एंड बाद में आप ही लोगों को पछतावा यहाँ पे हो सकता है। सो, इसीलिए कभी भी न्यूज़ देखकर कुछ भी देखकर डायरेक्टली जंप नहीं करना होता है, कंपनी के फंडामेंटल्स पैरामीटर्स पढ़ने होते हैं। अभी यहाँ पे ज़्यादा फंडामेंटल्स पैरामीटर्स मैंने दिखाई नहीं, जो कंपनी इतने टॉप लेवल से 70% डाउन है, फंडामेंटल्स अच्छे रहेंगे क्या? डेफिनेटली नहीं। सो, इसीलिए इतना ही कहना चाहूँगा कि संभल कर रहना। यहाँ पे अगर स्टेक बेचा जाता है सो जस्ट उस न्यूज़ को सुनना है, प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ आती है तो उस न्यूज़ को सिर्फ मतलब स्टडी करना है, दैट्स इट. यहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए जाओगे सो आप बहुत ही बुरी तरीके से फंस भी यहाँ पे सकते हो। देखिए अभी ये इतना गिरा है ना तो थोड़ा सा जंप हो सकता है, आ सकता है 150 170 तक भी आ सकता है, बट वापस वो पटका जाएगा। तो हमें सस्टेन रहने वाले स्टॉक चाहिए, हम इन्वेस्टर है, राइट। ट्रेडर लोगों को कैसे न्यूज़ का मूवमेंट का फायदा उठाकर वो पैसे कमाते हैं, बट इन्वेस्टर को लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना होता है। सो GIC की बात करें या फिर NIC की अगर मैं बात करूँ, ये दोनों कंपनी यूजुअली आप लोग अवॉइड ही करोगे तो ही ठीक रहेगा। बट जैसे मैंने कहा, मेरा काम है ALERT देना, फाइनल डिसीजन तो आप ही का यहाँ पे होना चाहिए। सो, आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।